हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल सारा क्लासेस ट्रिपल ज़ीरो में। तो फ्रेंड, आज की वीडियो हम बात करेंगे कक्षा दसवीं की जो साइंस की जो कंप्लीट जो बुक है। मैं आपको मेरे चैनल सारा क्लासेस ट्रिपल ज़ीरो पे मैं इसके पूरे कंप्लीट नोट्स कराऊंगा। जो नोट्स होंगे वो अदर जो भी चैनल है उन सभी से अलग होंगे। तो आज से हम स्टार्ट करते हैं जो साइंस का जो फर्स्ट चैप्टर है टेंथ क्लास का, उसका नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो फ्रेंड, आपको जो वीडियो मिलेगी, जो आपकी नोट्स की जो वीडियो मिलेगी वो पार्टों में मिलेगी। तो दोस्तों बारी बारी से मैं सभी जो साइंस के जो जिसमें जितने भी इसमें चैप्टर हैं टेंथ क्लास के जितने भी साइंस में चैप्टर हैं मैं उसको कंप्लीट करा दूंगा। तो हम आज से स्टार्ट करते हैं। चैप्टर फर्स्ट का नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो हम देखेंगे आज इसके बारे में। देखो, अध्याय फर्स्ट, रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो देखते हैं, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं रासायनिक समीकरण क्या होता है। तो दोस्तों रासायनिक समीकरण क्या होता है? किसी रासायनिक अभिक्रिया को अभिकारकों एवं उत्पादकों के प्रतीकों व रासायनिक सूत्रों का प्रयोग करके प्रदर्शित करना रासायनिक समीकरण कहलाता है। तो फ्रेंड सीधी सी बात है, जैसे हमने एक एग्जांपल लिया Z N plus H two S O four, जब हम इसकी अभिक्रिया कराएंगे आपस में तो क्या मिलेगा हमको? हमको मिलेगा Z N S O four. आप दोस्तों इनका नाम भी याद करते चलना। इसको क्या बोलते हैं? ये जो जेड एन होता है उसको बोलते हैं जिंक। जेड एन को क्या बोलते हैं? जिंक बोलते हैं। और ये H two S O four को बोलते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल। ये क्या होता है? H two S O four sulphuric अम्ल। जब जेड एन की जो, जो अभिक्रिया हम H two S O four से कराएंगे तो हमें Z N S O four मतलब जिंक सल्फेट, इसका नाम है सॉरी जिंक सल्फेट। और ये एच टू ये क्या है? हाइड्रोजन। तो फ्रेंड जो ये रस, ये हमें क्या है, ये, ये क्या है? समीकरण है। इस समीकरण को हम किस दर्शाते हैं? सूत्र। ये क्या है? सूत्र एवं संकेत है। तो इसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? रासायनिक समीकरण कहते हैं। तो हम नेक्स्ट जानेंगे। दोस्तों आप हाथों हाथ अपने पेन और कॉपी हाथ लेके बैठे और आप इनको नोट करते जाएं। नेक्स्ट देखेंगे हम अभिकारक। अभिकारक ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उन्हें अभिकारक कहते हैं। दोस्तों जैसे हमने एक एग्जांपल लिया Z N plus H two S O four की जब हम अभिक्रिया कराएँगे तो हमें Z N S O four plus H two प्राप्त होगा। जो समीकरण के, जो ये समी, हमें ये रासायनिक समीकरण है जो समीकरण के बाईं ओर होता है, जिस समीकरण के बाईं ओर ओर होता है, तो ये क्या है, ये अभिकारक है। और ये जो समीकरण के दाईं ओर है इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं उत्पाद। आप याद, आप इसको समझ लें कि जो समीकरण के जो बाईं ओर होता है, जो समीकरण के जो बाईं ओर होता है वो क्या होता है, अभिकारक होता है, और समीकरण के जो दाईं ओर होता है वो उत्पाद होता है। तो आप दोस्तों इसको हाथों हाथ नोट करते जाएँ, जिससे आप नोट्स को आसानी से याद कर लेंगे। इससे हम नेक्स्ट टॉपिक जानेंगे उत्पाद। नेक्स्ट होंगे उत्पाद। देखो, ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया के संपूर्ण होने पर प्राप्त होते हैं उत्पाद कहलाते हैं। आप इन्हें ऐसे भी याद करते हैं, कर, कर सकते हैं कि ऐसे पदार्थ जो अभिकारकों से मिलकर प्राप्त होते हैं, तो ऐसी घटनाओं को क्या कहते हैं, उत्पाद कहते हैं। जैसे हमने एक एग्जाम्पल लिया, एग्जाम हमने सेम ले रखे हैं, जैसे Z N plus H two S O four जब अभिक्रिया कराएँगे तो हमें Z N S O four plus H two प्राप्त होगा। जो हमें ये प्राप्त हो रहा है ये क्या है, ये सब उत्पाद है और ये अभिकारक है। तो फ्रेंड आज की वीडियो हम इतना ही जानेंगे। ये हमारा पार्ट फर्स्ट है। हम नेक्स्ट जो नेक्स्ट डे है उसमें सेकंड पार्ट लाएँगे और ऐसे बारी बारी से हम संपूर्ण जितने चैप्टर हैं साइंस के उन्हें कंप्लीट कराएँगे। तो दोस्तों ऐसी वीडियो जानने के लिए मेरे चैनल सारा क्लासेस ट्रिपल जीरो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.